और उधर Bahraich में खूनी भेड़िए का आतंक लगातार जारी है। पांचवें दिन भेड़िए ने अपना शिकार बनाने की कोशिश की मासूम बच्चे और एक बुजुर्ग को, जिन्होंने शोर मचाकर अपनी जान बचाई। भेड़िया लगातार लोगों को अपना शिकार बना रहा है, जिसको लेकर India News की टीम ने CSC अधीक्षक आशीष वर्मा से बातचीत की है।
खूनी भेड़िए का आतंक लगातार जारी है। पांचवें दिन भी उसने अटैक किया, यानी पाँच दिन तक वन विभाग जिस तरह से बातें बता रहा था कि तीन दिन के अंदर अटैक करता है, उसकी टेंडेंसी है। पाँच दिन तक भेड़िए ने घात लगाई और पांचवें दिन अटैक किया। एक मासूम बच्चे और एक बुजुर्ग को अपना शिकार बनाने की कोशिश की, हालांकि उन्होंने रिटेलिएट किया और वो बच निकले, लेकिन भेड़िया अटैक कर रहा है, लगातार इसी इलाके में मौजूद है। हमारे साथ जिस अस्पताल में इलाज हुआ उनका, वहाँ CSC के जो अधीक्षक हैं वो मौजूद हैं। उनसे पूछेंगे अब तक कितने मरीजों को उन्होंने एग्जामिन किया है जो वुल्फ अटैक यानी भेड़िए के इसी खूंखार खेल में जिन पर अटैक किया गया, कई लोग बच निकले, कई ऐसे भी थे जिन्होंने दूर से भी देखा भेड़िए को और उनको पंजा या उसने निशान बनाने की कोशिश की और वो वहाँ से भाग के आया। उसका अस्पताल में किस तरह का रिएक्शन था और लोगों ने अपनी आप बीती, क्योंकि डॉक्टर से बेहतर कोई नहीं बता सकता। तो हमारे साथ CSC अधीक्षक मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर, आज जो पेशेंट्स आए हैं पहले तो उनके बारे में बताइए। जो पहला आपने वुल्फ अटैक जब एग्जामिन किया उसके बारे में बताइएगा। पहले अभी इनके बारे में बताइए जो दो अटैक कल रात में हुए।
कल कल बीती रात दो बजे के लगभग पारस बच्चा आया था हमारे पास और पेशेंट के अटेंडेंट के अकॉर्डिंग बताया गया कि वो भेड़िए के द्वारा घायल किया गया है, जिसे माइल्ड सिंपल इंजरीज थी नेक एरिया में और उसको एक प्राइमरी ट्रीटमेंट देने के बाद से और हम लोगों को एडमिट कर दिए, एडमिट के आदेश दिए।
जी
उसके बाद पाँच बज के बीस मिनट में नेक्स्ट पेशेंट आया कुन्नू लाल, उसको भी हम लोगों ने एग्जामिन किया, बट भेड़िया द्वारा वो माइल्डली वो भी सिंपल इंजरी था। अब दोनों लोग अभी सेफ हैं, खतरे से बाहर हैं।
सर, आप लगातार देख रहे हैं, इससे पहले भी कई सारे अटैक्स में एग्जामिन किया होगा आपने, माइल्ड इंजरी बता रहे हैं, सीवियर अटैक कर नहीं पाया भेड़ा, क्योंकि बच्चे को भी हम देख रहे हैं थोड़ा बड़ा है बच्चा, वो छोटे बच्चे को अटैक करता तो शायद वो रिटेलिएट ना कर पाता।
अभी तक जो था, पिछले हफ्ते तक ये था कि छोटे बच्चों को ही वन अकॉर्डिंग टू वन विभाग द्वारा बताया जा रहा था कि छोटे बच्चों को ले रहा था, वो निवाला बना रहा था या अटैक कर रहा था।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
पर पिछले हफ्ते जो संडे का था, एक पेशेंट थी रीता देवी, उनको नेक पे उसने मैसिव अटैक किया और कैरोटिड वेन के पंक्चर हो जाने के कारण उनकी हाइपोवॉल्यूमिक शॉक की वजह से डेथ हो गई थी, जिसका पीएम भी मैंने खुद किया था। और उसमें देखा गया कि डीएफओ सर ने जैसे कहा था कि वो भी किसी अदर से मर्डर किया हो, हो सकता है, पर ऐसा कुछ वहाँ पे हम लोगों को पीएम में दिखा नहीं।
हाँ।
सर, आपने 30 पेशेंट्स अब तक एग्जामिन किए हैं इसी वुल्फ अटैक में, यानी इसी खूंखार भेड़िए ने उन सबको अटैक किया था, कई के सीवियर वुंड्स भी होंगे, उनके बारे में बताइए। आपको भी अभी तक 30 पेशेंट्स देखकर टेंडेंसी कुछ पता चली होगी, पहले गर्दन पे अटैक करता है, सॉफ्ट टिश्यूज पे अटैक करता है, कहाँ अटैक करता है?
पहला तो निशाना उसका गर्दन ही होता है।
हम्म,
अभी तक तीसों में हमको गर्दन पे ही इंजरीज मिली है, अदर देन कहीं नहीं मिली है।
हम्म,
यदा कदा कहीं स्क्रैच मार्क्स चेस्ट पे मिल गए हैं स्क्रैच मार्क्स, बट मोस्टली वो नेक्स्ट पे अटैक करता है।
हाँ,
और अभी तक तीसों में ऐसा पाया गया, पर एक्चुअली क्या है कि जब वो घायल करता है, जैसे हम पहले बता रहे कि घायल कर रहा है, घायल किया है तब वो यहाँ है, अदरवाइज वो पीएम हाउस ही जाते हैं।
हम्म,
कई कई बच्चों के तो हाथ पैर लिम्स सारे गायब हैं।
हम्म,
और आप सब आप लोगों को मीडिया कवरेज किए होंगे तो उसके बारे में पता होगा कि ऐसे near about I think ten to twelve bodies available हुई है।
हम्म, हम्म,
उसको भी संदिग्ध बताया जा रहा है, कहीं पे कपड़ा अलग मिल रहा है, कहीं पे कुछ अलग बताया जा रहा है। मीडिया में मैंने न्यूज़ देखी थी, तो अभी ऐसा ही।
हम्म, हम्म। लेकिन वो जो अटैक के साइंस हैं, यानी दांत से पकड़ने के निशान है, वो लगभग सेम दिखे आपको?
हाँ, वो बाइट मार्क्स दिखता है। नहीं, उसको मैं उसके बारे में मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, पर जो मेरा इतना दिन का एक्सपीरियंस है।
लेकिन हाँ, नहीं, मेडिकली मैं पूछ रहा हूँ कि आप एग्जामिन करते हैं, घाव को ट्रीट करते हैं तो घाव देखकर पता चलता होगा।
हाँ, देखिए, मैं मेडिकली एग्जामिनिंग का मैं बता रहा हूँ कि हमारे यहाँ चोट के प्रकार होती है, तो ये लेसरेटेड वुंड में आता है, तो ये लेसरेटेड वुंड होता है, वो दिखता है हमको एग्जामिनेशन में, तो पंक्चर्ड रहता है।
हम्म,
जैसे कैनाइंस होते हैं वो वोल्फ के या सभी जानवर के, ह्यूमंस बीइंग के भी कैनाइंस टीथ होते हैं, तो उसके बाइट मार्क उसी सेल में भी लेसरेशन बन सकता है।
जी जी,
इतनी कॉन्फिडेंटली हम उसको नहीं कह सकते क्योंकि बारीकी की चीज़ देखनी है, या तो उसको अब डीएनए उस सलाइवा से निकलवा के उसको किया जाए।
हाँ हाँ हाँ,
एक पेशेंट का हम लोगों ने उसको भिजवाया भी है, मे बी सब कुछ और भी हो सकता है, उसको हम लोगों ने आगे भिजवाया भी है।
इसमें शक था कि कुछ और तो नहीं। हाँ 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 हाँ।
ठीक, जैसे रिपोर्ट आती है तो आपको इतला की जाएगी।
देखिए, ये CSC के डॉक्टर्स हैं, ये भी लगातार एग्जामिन कर रहे हैं और बता रहे हैं कि कैसे सीवियर वुंड्स हैं। कैनाइंस इंसानों के भी होते हैं, जानवरों के भी होते हैं। जानवरों के कैनाइंस में ये अंतर है कि उनके कैनाइंस बड़े होते हैं, शार्प टूथ होता है, वो इंसानी सिविलाइजेशन की तरह नहीं रह रहे हैं। और जिस तरह ये भेड़िया अटैक कर रहा है, उसकी टेंडेंसी सीधे सॉफ्ट टिश्यूज़ पर, छोटे बच्चों के गर्दन पर, छोटे बच्चों की आर्टरीज जल्दी ब्रेक हो जाएं और फिर वो बेसुध हों, उनको आराम से वो अपना खाना बना सके। तो सीधे तौर पर कहा जाए तो खूंखार भेड़िए का आतंक अभी भी लगातार बहराइच में बना हुआ है। पांचवें दिन भी भेड़िए ने दो लोगों को अपना शिकार बनाने की कोशिश की, लगातार उनका इलाज चल रहा है। माइनर वुंड्स हैं लेकिन उनकी जान किसी तरह बची है और देखना होगा कि कब तक ये भेड़िया वन विभाग के चंगुल में फंस पाता है या फिर गांव वाले ही इसे ढूंढ लेते हैं। लेकिन ये बड़ी बात है कि रातों दिन अब दहशत का माहौल और बढ़ता जा रहा है हर एक घंटे के साथ। कैमरामैन राजेंद्र के साथ अभिषेक सिंह, India News, Bahraich.
फर्रुखाबाद के।